अाज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने Lava Blaze 2 Android वाइलफोन में आप जो है Hotisport की security setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह Hotisport की security setting जो है इनेबल होने के बाद इस setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकरी देने वालो हूं तो चलिए यहाँ पर वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सैटिंग पेज आपको ओपन करना है ठीक है सैटिंग पेज को ओपन कर लीजिए इसके अगले पेज में आपको यह ओप्शन मिलेगा सिक्योर्टी का सिक्योर्टी पर सिलेक्ट करना है अब सिक्योर्टी का एक छोटा सा पेज ओपन होगा इसमें आपको जो ना उपर की सैट यह सैटिंग कैसे काम करती है यह मैं आपको बता जेता हूँ देखिए जब भी आप अपने मुवाइल फोन के हॉट इस पोर्ट को on करेंगे तो इससे होगा क्या कोई भी unknown person आपके हॉट इस पोर्ट को अपने डिवाइस से connect नहीं कर पाएगा ठीक है उसको जो है connect करने के लिए आपके हॉट इस पोर्ट का password यूज करना पड़ेगा तभी connect कर पाएगा अधरवाइस नहीं कर पाएगा यह होट इस पोर्ट की security setting जो है इनेबल करने की वज़े से ऐसा हो पाएगा ठीक है तो यह setting जो है इस तरीके से काम करती है आपके phone मे अब मैं आपको इस security setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए आपको करना है क्या होगा अपने mobile phone में setting page open करना है setting page में आपको सबसे ओपर यह search setting का option select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है security आप यहाँ पर type किजिए इस तरीके से तो highlight करता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया security setting को ढूंडने का ठीक है